दोस्तों, इस video के अंदर हम लोग बात करेंगे कि marriage video editing के लिए या फिर YouTube video editing के लिए सस्ते से सस्ता पीसी कौन सा हो सकता है, कौन सा बिल्ड हो सकता है जिसके अंदर जो है आप marriage video editing यानी कि एडीएस वगैरह चला सकें या फिर YouTube video editing यानी एडोब प्रीमियर प्रो चला सकें। बिल्कुल बेहतरीन ढंग से 4K तक जो है आप वीडियो को बेहतर ढंग से एडिट कर पाएं। इस टाइप का कोई pc build करेंगे जिसका प्राइस बहुत ही कम होगा, उससे कम के अंदर जो है आप pc build करने की ना सोचें क्योंकि वो फ्यूचर प्रूफ नहीं होगा। ये जो है pc build ऐसा होगा जो आपके लिए बिल्कुल भी फ्यूचर प्रूफ होगा, आगे फ्यूचर में आप इसको हमेशा अपग्रेड कर पाएंगे। इस लेवल का ये pc build होने वाला है जिस पर आप marriage video एडिट कर सकते हैं या फिर YouTube video एडिट कर सकते हैं। वीडियो एडिटिंग का कोई भी सॉफ्टवेयर जो है आप इस पर बेहतरीन ढंग से आप ऑपरेट कर पाएंगे, चला पाएंगे। तो दोस्तों, इसे समझने के लिए आप इस video को लास्ट तक देखते रहें। पहली बार चैनल पर आ गए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके इस फैमिली से जुड़ जाएं। एक से एक वीडियो इस टाइप की आती रहती है जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। दोस्तों, आप लोगों के लाइक के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से बहुत सारा प्यार मिल रहा है, जिसके लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरीके से प्यार बनाए रखें, हम एक से एक वीडियोज आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। तो आइए दोस्तों, हम बात करते हैं, चूंकि pc build के अंदर सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रोसेसर की, क्योंकि उसी के आधार पर हम बाकी के कंपोनेंट्स जो है सेलेक्ट करते हैं। तो इसके अंदर जो हम pc build करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं AMD Ryzen के साथ, क्योंकि AMD Ryzen के जो प्रोसेसर्स हैं ये मल्टी कोर परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन देते हैं, जो कि एडिटिंग के लिए बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस ये दे पाते हैं और हम लोग जो है किसी भी सॉफ्टवेयर में अपना वीडियो एडिटिंग बेहतरीन ढंग से कर पाते हैं। तो इसके लिए जो हम प्रोसेसर सेलेक्ट करने वाले हैं Ryzen 5 का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन के अंदर यानी फिफ्थ जनरेशन के अंदर से सबसे पहले अगर आपका बजट प्रोसेसर के लिए 14 से 15 हजार के आसपास है तो उसके लिए आप जो है Ryzen 5 का 5500 लगा सकते हैं। अगर आपको ये लगता है कि आप बाद में चल करके ग्राफिक कार्ड बाय करें, लेकिन अभी जो है आप वीडियो एडिटिंग के लिए फिर बाकी सब काम के लिए आप एक नॉर्मल pc build करना चाहते हैं, तो ये इंटीग्रेटेड ग्राफिक के साथ में ये आएगा। आप इस पर बेहतरीन ढंग से वीडियो एडिटिंग कर पाएंगे। बस जो है रेंडरिंग में थोड़ा टाइम लगेगा, उसके लिए आपको जो है डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड लगाना पड़ेगा, चाहे तो आप बाद में लगा सकते हैं। और अगर इसी टाइम में अगर आप लगाना चाहते हैं, बजट का इशू नहीं है, तो आप इसके साथ में भी जो है आप ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये 6 कोर 12 थ्रेड का जो है प्रोसेसर है, 19 एमबी जो है इसके अंदर कैच है, बेस क्लॉक 3.6 गीगाहर्ट्ज से बूस्ट के बाद जो है 4.2 गीगाहर्ट्ज तक जाएगा। 65 वाट का जो है इसके अंदर टीडीपी आपको मिल जाती है। यानी कि कुल मिला जुला करके ये जो प्रोसेसर है लेटेस्ट के साथ में 14 से 15 हजार का अगर बजट है आपका तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन जो है प्रोसेसर हो सकता है। लेकिन अगर आपका बजट का इशू इतना नहीं है तो आप जो है 18,000 के आसपास अगर पहुंच रहे हैं तो उसके लिए जो है आप, लेकिन अभी आप ग्राफिक कार्ड नहीं लगाना चाहते हैं तो उसके लिए Ryzen 5 का ही 5600G लगा सकते हैं। अगर तुरंत आपको ग्राफिक कार्ड लगाना है, बजट का इशू नहीं है, तो आप जो है Ryzen 5 का ही 5600H एक्स लगा सकते हैं। एक्स के अंदर जो है वीडियो के लिए जो है आपको ग्राफिक कार्ड लगाना ही पड़ेगा, लेकिन इसके अंदर 5600G लेते हैं तो आपको इसके अंदर जो है इंटीग्रेटेड ग्राफिक मिल जाता है। ग्राफिक अगर आप बाद में लगाना चाहते हैं तो 5600G लगाइए, अगर ग्राफिक कार्ड तुरंत ले रहे हैं तो 5600X लगा लीजिए, इसका परफॉर्मेंस आपको बेहतर मिलेगा। अगर 5600 Ryzen 5 का 5600G की अगर हम बात करें तो ये भी 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर है, 19 एमबी कैच है, 3.9 गीगाहर्ट्ज इसका जो है बेस क्लॉक है और बूस्ट के बाद 4.4 गीगाहर्ट्ज तक जाएगा और ये बहुत ही बेहतरीन है। और उसके बाद अगर 5600X की अगर हम बात करें तो ये भी 6 कोर 12 थ्रेड्स का ही जो है प्रोसेसर है, लेकिन 35 एमबी कैच इसके अंदर मिल जाती है और जो क्लॉक फ्रीक्वेंसी है वो 3.7 गीगाहर्ट्ज जो है बेस आपको मिल रहा है। इसके अंदर थोड़ा सा पावर एफिशिएंसी आपको अगर काम नहीं कर रहे हैं तो बेस पे चलेगा। बूस्ट के बाद जो है 4.6 गीगाहर्ट्ज तक जाएगा, यानी कि इसके अंदर थोड़ा सा पावर आपको ज्यादा बढ़ करके मिल जा रहा है। तो अगर आप ग्राफिक तुरंत लगाना चाहते हैं तो आप यही प्रोसेसर बाय करें, अगर बजट का इशू नहीं है तो 5600 Ryzen 5 का 5600X बाय करें। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि अगर ग्राफिक बाद में लगाएं तो Ryzen 5 का 5600G बाय करें। इसका भी परफॉर्मेंस दोनों में कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं आएगा, लेकिन अगर ग्राफिक तुरंत लगा रहे हैं तो X ही लगाएं, थोड़ा तो प्लस आपको मिल रहा है और बजट में भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको कम मिलेगा क्योंकि इसके अंदर इंटीग्रेटेड ग्राफिक नहीं है। लेकिन अभी की फिलहाल का हम बात करें तो 5600G जो है थोड़ा सा डाउन पेमेंट है इसका, थोड़ा सा कम में आ रहा है, लेकिन ये सब 18,000 के आसपास में वेरी कर रहे होते हैं। तो इसमें से आप अपनी सहूलियत के हिसाब से बाय कर सकते हैं। तो मैंने यहां पर आपको तीन प्रोसेसर के बारे में बताया। कंक्लूजन की अगर हम बात करें तो AMD Ryzen 5 5500 की बात करी, 14 से 15,000 का बजट है तो आप इसको बाय कर लीजिए। परफॉर्मेंस में प्रैक्टिकली बहुत बड़ा डिफरेंसेस नहीं आएगा, लेकिन अगर बजट का इशू नहीं, 18,000 तक पहुंचते हैं तो आप जो है Ryzen 5 का 5600G ले लीजिए। ग्राफिक कार्ड बाद में लगाना है तो, क्योंकि इसके अंदर आपको ग्राफिक मिल रहा है, लेकिन ग्राफिक कार्ड तुरंत लगाना है तो Ryzen 5 का 5600X ले लीजिए। ग्राफिक के साथ में तुरंत जो है आप इसको बिल्ड कीजिए। इस तरीके से आपका डिसीजन बहुत अच्छा हो सकता है। उसके बाद मदरबोर्ड, इसके अंदर मैं यही कहूंगा कि इतना बेहतरीन जो है आप प्रोसेसर बाय कर रहे हैं तो इसके साथ कम से कम दस हजार रुपए के आसपास का जो है आप मदरबोर्ड बाय कीजिए, ताकि आप आगे चल करके आप इसके साथ बेहतर परफॉर्मेंस निकाल सकें और ग्राफिक कार्ड जब आपकी मर्जी तब आप इस पर बदल सकें। तो उसके लिए MSI का B550M Pro VDH WiFi वाला जो है आप इसके अंदर लगा सकते हैं, जो कि 10 से साढ़े दस हजार के अंदर आपको ये मदरबोर्ड मिल जाएगा। और इसके अंदर वाईफाई ही है, कोई भी अलग से कुछ भी डोंगल सोंगल लगाने की जरूरत नहीं है, पूरा कंप्लीट ये मदरबोर्ड है, इसको आप बाय कर लीजिए, बहुत ही जबरदस्त मजा आ जाएगा। इससे थोड़ा सा और ऊपर बाय करना चाहते हैं तो MSI का ही मैग B550M आप बाय कर सकते हैं, मोल्टार वाईफाई ये भी बहुत ही जबरदस्त है। उसके बाद टोमाहॉक ले सकते हैं, उससे ऊपर थोड़ा सा और जाना चाहते हैं, इन सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वो आप अपने बजट के हिसाब से बाय कर सकते हैं। लेकिन कम से कम मैं यही कहूंगा कि जो पहला वाला मदरबोर्ड मैंने बताया MSI का B550M।
प्रो, आप इसको बाय करें। वाईफाई के साथ में जबरदस्त फैसिलिटीज आपको देता है इस बजट रेंज के अंदर अगर हम बात करें, क्योंकि वीआरएम सेक्शन वगैरह बहुत अच्छा है। उसके बाद ग्राफिक कार्ड की अगर हम बात करते हैं, ग्राफिक कार्ड अगर आपको लेना है तो यहां पर आप डिसाइड कर लीजिए कि आपका काम अगर सिर्फ वीडियो एडिटिंग का है तो आप जो है क्वाड्रो लगा लीजिए। टी सिक्स फोर जी बी का जी डी डी आर सिक्स ये मिलता है और ये जो है बारह तेरह चौदह हजार तक अगर आपको मिल जाता है तो बिल्कुल आंख बंद करके ले लीजिए। जबरदस्त कार्ड आपको है, जबरदस्त परफॉर्मेंस मिलेगा, वीडियो एडिटिंग के लिए बहुत ही बेहतरीन काम करता है। इसको थोड़ा सा और पावरफुल बनाना चाहते हैं वीडियो एडिटिंग पीसी के अंदर तो आप इसी का एनवीडिया क्वाड्रो का ही टी वन थाउजेंड ले लीजिए, फोर जी बी के अंदर जी डी डी आर सिक्स में ये भी आता है और टी वन थाउजेंड ये बहुत ही पावरफुल है। अगर गेमिंग के हिसाब से अगर बात किया जाए इसका परफॉर्मेंस तो ये जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी के आसपास का ये परफॉर्मेंस आपको गेमिंग में देगा। और टी सिक्स हंड्रेड की बात करें तो टेन फिफ्टी टी आई के आसपास का इसको माना जाता है। लेकिन ये जो दोनों क्वाड्रो का जो कार्ड है ये स्पेशल जो है आपको कैलकुलेशन वगैरह के लिए यूज किए जाते हैं और खास करके वीडियो एडिटिंग में क्वाड्रो का बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस माना जाता है। तो इन दोनों के पीसी में से अगर पच्चीस हजार के आसपास का आपको कार्ड लेना है और वीडियो एडिटिंग ही करना है तो टी वन थाउजेंड ले लीजिए क्वाड्रो का, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और अगर पंद्रह हजार के अंदर अंदर मिल जाता है, बजट कम है, तो आप T six hundred four G B ले सकते हैं। इसका भी वीडियो एडिटिंग में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। लेकिन अगर फोर के तक वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो आप टी वन थाउजेंड ले लीजिए। इसके अंदर जो है फोर मॉनिटर लगा सकते हैं। इसके साथ में एक और बेनिफिट होगा कि जो लोग ट्रेडिंग वगैरह का काम करना चाहते हैं वो चार मॉनिटर लगा करके अपना काम कर सकते हैं, जबरदस्त परफॉर्मेंस मिलेगा। एट के तक मॉनिटर लगाने की इसके अंदर आपको फैसिलिटीज मिल जाती है, यानी कि आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाते हैं। फोर के एट के तक आप मॉनिटर लगा करके आप इस पर बेहतरीन ढंग से वीडियो एडिटिंग कर पाएंगे। यह है बेनिफिट क्वाड्रो ग्राफिक कार्ड के। उसके बाद अगर आपको लगता है कि नहीं, हम आप बीच में गेमिंग भी करना चाहते हैं, गेम भी खेलने का उत्सुक हैं, अगर आप बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, तो वीडियो एडिटिंग के साथ में गेम भी खेलना चाहेंगे, गेमिंग भी करना चाहेंगे, तो उसके लिए आप जो है जी टी एक्स के साथ चले जाइए। जियो फोर्स जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी ले सकते हैं फोर जी बी का, और ये जो है चौबीस पच्चीस हज़ार के आसपास मिलेगा। और उसके बाद जो G T X sixteen sixty T I ले सकते हैं, अगर उससे ऊपर बढ़ना चाहते हैं पैंतीस पैंतीस हज़ार के आसपास में, तो सिक्स जी बी का ये ले सकते हैं, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस गेमिंग के साथ में ही। उसके बाद लास्ट में अगर चालीस पैंतालीस हज़ार का बजट बन रहा है ग्राफिक कार्ड के लिए तो बारह जी बी का R T X thirty sixty ultra, ये बहुत ही लाजवाब कार्ड है, आप इसको बाय कर सकते हैं। तो आपके बजट के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मैं यही कहूंगा कि अगर आप जो है ये pc build कर रहे हैं सिर्फ वीडियो एडिटिंग के लिए, टी सिक्स हंड्रेड क्वाड्रो का या फिर टी वन थाउजेंड बाय कर लीजिए, जबरदस्त मजा आएगा वीडियो एडिटिंग में। उसके बाद रैम के लिए कम से कम एट जी बी लगाना है आपको। बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज में मैंने कई सारे हीटसिंक वाली जो है लिंक दे रखा है, आप उसमें से बाय कर सकते हैं। कम से कम एट जी बी आप जरूर लगाएं। उसके ऊपर सोलह जी बी अगर आप जाना चाहते हैं तो ड्यूल चैनल का मैंने लिंक दे रखा है, सोलह जी बी आप उसको बाय कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। उससे ऊपर इसके अंदर लगाने का कोई मतलब भी नहीं है, सोलह जी बी बहुत होता है इस टाइप के पीसी के अंदर। उसके बाद जो है आपको ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए एसएसडी चाहिए जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, उसी के अंदर आप ऑपरेटिंग सिस्टम डाल करके रखें तभी इसका बेहतरीन परफॉर्मेंस आप निकाल पाएंगे। इस मदरबोर्ड पर जितने भी मैंने मदरबोर्ड दिया हुआ है इन सब पर जो है M dot two N V M E को सपोर्ट करने वाले मदरबोर्ड है। डायरेक्ट आप कार्ड पर लगाइए, उस पर जो है ऑपरेटिंग सिस्टम जितने भी आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं वो सारे के सारे उस पर इंस्टॉल करें, जबरदस्त परफॉर्मेंस आपको निकल करके आएगा। उसके लिए जो है क्रूशियल का जो है ढाई सौ जीबी भी ले सकते हैं, क्रूशियल का पाँच सौ जीबी भी ले सकते हैं। ढाई सौ जीबी और पाँच सौ जीबी का जो है मैंने लिंक दे रखा है, वन टीबी तक का भी मैंने लिंक दे रखा है। वो आपके बजट के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कौन सा बजट लेना चाहते हैं, और इन सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और एक चीज़ ध्यान रखें, यूट्यूब का जो स्टोर है उसका भी मैं लिंक यहाँ पर कर रहा हूँ, एक बॉक्स राइट हैंड में दिखाई दे रहा होगा। जितने सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे, हो सकता है कि अमेजन और फ्लिपकार्ट से काफ़ी सस्ते मिले, तो आप वहां पर भी क्लिक करके जरूर एक बार टैली करें कि कितना प्राइस है यहां पर, उसके बाद आप बाय करें। तो कम से कम ढाई सौ जीबी या दो सौ छप्पन जीबी आप M dot two N V M E S S D जरूर लगाएं, तभी आपको परफॉर्मेंस बेहतर मिलेगा। चाहे तो पाँच सौ जीबी लगाएं, अगर अलग से आप हार्ड ड्राइव लगा रहे हैं तो ढाई सौ जीबी बहुत है। अगर अलग से आप जो है हार्ड ड्राइव नहीं लगा रहे हैं, पाँच सौ जीबी या फिर वन टीबी लगा सकते हैं, ताकि उसके अंदर आप अपना डाटा भी रख सकें। तो इस तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हार्ड ड्राइव का भी मैंने लिंक दिया हुआ है। इन सब की प्राइस की अगर हम बात करें तो ढाई सौ जीबी मिल जाता है आपको बाईस सौ पच्चीस सौ के आसपास में मिल जाता है, पाँच सौ जीबी चार हज़ार पैंतालीस सौ के आसपास मिल जाता है, वन टीबी आठ हज़ार नौ हज़ार दस हज़ार के आसपास मिल जाता है। सभी का ये प्राइसेस एक्चुअली एसएसडी के बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होते रहते हैं, इसीलिए एक्चुअल प्राइस मैं बता नहीं रहा हूं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस पर क्लिक करके जरूर चेक करें। और उसके बाद जो है चेचिस की अगर हम बात करें तो अगर आप एक ही साथ बाय करना चाहते हैं, यानी जिसके अंदर आपको एस एम पी एस भी मिले तो सस्ते मिलते हैं थोड़ा सा, लेकिन मैं यही कहूंगा कि थोड़ा सा आप बेहतरीन जो है कैबिनेट कोई भी बाय करें, लेकिन पावर सप्लाई आप जो है थोड़ा सा अच्छा बाय करें। तो इसके अंदर मैंने कैबिनेट यानी चेचिस विथ एस एम पी एस का भी लिंक मैंने दिया हुआ है, उनमें से कोई भी अगर आपको पसंद आता है तो आप वो बाय कर सकते हैं, अगर सस्ता कैबिनेट बाय करना है तो, या फिर अलग से गेमिंग चेचिस भी मैंने लिंक दिया हुआ है, आप उनमें से ले सकते हैं। अलग से पावर सप्लाई भी मैंने लिंक किया हुआ है, अलग से पावर सप्लाई ले सकते हैं। और इस जो है अगर आप जो है क्वाड्रो कार्ड लेते हैं तो इसका पावर कंजप्शन बहुत कम होता है, और इस पीसी के साथ में आप 450 वाट की पावर सप्लाई लगा सकते हैं। क्वाड्रो के साथ अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं है, ये उसका लोड ले लेगा और बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर जीफोर्स एनवीडिया लगा रहे हैं, जी टी एस सिक्सटीन फिफ्टी या फिर सिक्सटीन सिक्सटी लगा रहे हैं, तो उसके साथ में मैं यही कहूंगा कि 550 वाट की पावर सप्लाई आप लगाएं, आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस मिलेगा। बाकी कौन सा मॉनिटर लेना है, कीबोर्ड माउस लेना है, उन सबका मैंने लिंक दे रखा है। एक बार आप कॉपी पेन उठाएं, आपका बजट क्या कहता है, एक बहुत ही अच्छा 40 से पचास हजार के अंदर जो है आपका pc build हो जाएगा साठ हजार के आसपास में, जिस पर आप कोई भी बैरिज वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड कोई भी सॉफ्टवेयर आप जो है चला सकते हैं, कोई भी जो है आप यूट्यूब वीडियोस वगैरह एडिट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।